Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं सुमन और आप देख रहे हैं sumanvlogandlifestyle। आज मैं मूली के पराठे बनाने जा रही हूं, तो मैंने सोचा रेसिपी आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूं। तो चलिए आइए देखते हैं कि मैं मूली के पराठे बिल्कुल आसानी से कैसे बनाती हूँ।
फ्रेंड्स, वैसे तो मूली के पराठे कई तरीके से बनते हैं, पर मैं किस तरीके से बनाती हूँ वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इस तरीके से बहुत ही यम्मी बनते हैं और आसानी से बन जाते हैं। तो सबसे पहले हमने मूली, दो मूली ली है और उनको घिस लिया है। उनको अच्छे से छिल कर धुल कर घिसना है, क्योंकि उसमें मिट्टी होती है तो अच्छे से साफ़ करके घिसना होता है। और यहाँ पे मैंने दो कटोरी आटा लिया है, गेहूँ का आटा लिया है। और उसके बाद मैं दो हरी मिर्च मैंने काट ली है, आप ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। और हरी धनिया ली है। तो ये यहाँ पर मैं हरी धनिया मिला दूँगी और जो हरी मिर्च मैंने काटी थी वो मैं डाल दूँगी यहाँ पर। इसके अलावा मैंने थोड़ी सी हींग ली है और अजवाइन डाल दिया है। अजवाइन का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है पराठे में, तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें चाहे तो ना डालें। और यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है और अब अच्छे से यहाँ पे हम इसको मिला लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसको अच्छे सा एक डो तैयार करेंगे। और पानी कम डालेंगे क्योंकि मूली का अपना भी पानी छूटता है। तो मैंने टाइट डो तैयार किया है और 10 मिनट के लिए इसको हम रख देंगे, ये सेट हो जाएगा बिल्कुल। और बिल्कुल हल्के हाथों से फिर हम इसको बेल लेंगे। बहुत ताकत इसमें नहीं लगानी होती, बिल्कुल आराम से बेलना होता है, नहीं तो फिर ये चिपकने लगता है। और 10 मिनट के अंदर ही हमें इसको पराठे बना लेना चाहिए, नहीं तो फिर ये मूली पानी छोड़ने लगती है तो आटा गीला हो जाता है। तो 10 मिनट के बाद ही बनाना शुरू कर दिया था मैंने, ज़्यादा देर के लिए इसको नहीं रखना होता है। तो ये देखिए मैंने तवे पर डाल दिया है पराठा और एक तरफ सिक जाने के बाद दूसरी तरफ पलट लें इसे और फिर इस पे रिफाइंड या घी जिससे भी आप सेकना चाहें वो लगा दें। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है क्योंकि हमारे यहाँ रिफाइंड बहुत कम यूज़ होता है और मस्टर्ड ऑयल बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए भी, तो मैंने यहाँ पर वही यूज़ किया है। देखिए कितनी अच्छे से एक तरफ सिक गया है ये।
और इसके ऊपर मैंने दूसरा पराठा डाल दिया था, जिससे एक्स्ट्रा ऑयल जो भी इस पराठे में हो वो दूसरे पराठे में चला जाए। देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑयल जो था वो इस पराठे में आ गया है। तो इसी तरीके से मैंने सारे पराठे सेक लिए थे और मैंने आलू, गोभी, मटर की सब्ज़ी बनाई है इसके साथ और हरी धनिया की चटनी बनाई है। बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं, आसानी से बन जाता है।
तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे ब्लॉग और रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए। आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं <laughs> मुझे लगता है। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें और जो बेल बनी होती है उसे भी ज़रूर हिट करें। Please do like, share and comment and subscribe my YouTube channel Suman's vlog and lifestyle. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।